या देवी सर्वभूतेषु Maa Kushmanda रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ओम दुं दुर्गाय नमः। नवरात्रि के चौथे दिन Maa Kushmanda की पूजा की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। नवरात्रि के चौथे दिन माँ दुर्गा के चौथे स्वरूप Maa Kushmanda की पूजा आराधना की जाती है और आज की वीडियो में आप जानेंगे कि Maa Kushmanda की पूजा किस प्रकार से नवरात्रि के चौथे दिन हमें करनी चाहिए, Maa Kushmanda की पूजा विधि क्या है, किन मंत्रों का आज हमें जप करना चाहिए और किन रंगों के वस्त्र धारण करके आज माँ की हमें आराधना करनी चाहिए, माँ को कौन सा पुष्प बहुत प्रिय है और कौन सी वस्तु माँ को अर्पित करें जिससे कि माँ से मन चाहा वरदान हमें प्राप्त हो। और जिस भी मनोकामना से हम माँ की पूजा आराधना कर रहे हैं या मंत्रों का जप कर रहे हैं, व्रत धारण कर रहे हैं, हमारी वो मनोकामना माँ की कृपा से पूर्ण हो, इसके लिए आज विशेष क्या करना चाहिए, संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देख लीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूर ही किया कीजिए। और अब जानते हैं Maa Kushmanda की पूजा विधि के बारे में। तो देखिए, 18 अक्टूबर 2023 को मंगलवार के दिन चतुर्थी तिथि है नवरात्रि की और इसी दिन Maa Kushmanda की हमें पूजा करना है। तो सुबह जल्दी उठ जाइए, नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान कर लीजिए और स्नान करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। आज कौन से रंग के वस्त्र हमें धारण करने चाहिए? देखिए, Maa Kushmanda को प्रिय है नारंगी और हरा रंग। इनमें से कोई भी रंग धारण करके आप माँ की पूजा आराधना कर सकते हैं। और शुद्ध वस्त्र धारण करने के बाद सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। उसके बाद अपने घर के मंदिर में आकर जहाँ पर आपने चौकी स्थापित की है या फिर जहाँ पर माँ की आप पूजा कर रहे हैं, वहाँ पर आकर सभी देवी देवताओं को प्रणाम कीजिए। फिर उसके बाद शुद्ध आसन डालकर चौकी के पास बैठ जाइए। अब जो भी सामग्री आपने चौकी के पास माँ की पूजा से संबंधित रखी हुई है, सबका शुद्धिकरण कर लीजिए। तो शुद्धिकरण करने के लिए आप चाहें तो गंगा जल भी ले सकते हैं या फिर शुद्ध जल में भी आप माँ का ध्यान करते हुए और उसी जल से आप अपना शुद्धिकरण कर सकते हैं, सामग्रियों का शुद्धिकरण कर सकते हैं। आसपास पूजा स्थल पर चारों तरफ जल का छिड़काव करके स्थान का और खुद का पवित्रीकरण कर लीजिए। इसके बाद अपने सामने शुद्ध घी का एक दीपक प्रज्वलित कीजिए और अब आपकी पूजा प्रारंभ हो जाती है। तो सबसे पहले भगवान गणेश की पूजा आपको करना है। भगवान गणपति के मंत्रों का जप करते हुए ओम गं गणपतये नमः, ओम गं गणपतये नमः इस प्रकार से मंत्र जप करते हुए भगवान गणेश का पंचोपचार विधि से पूजा कर लीजिए। और हाँ, अब जैसे कि बहुत से भक्तों का प्रश्न है कि अगर हम भगवान गणेश को पान के पत्ते पर विराजित करते हैं नवरात्रि के पहले दिन, तो क्या हमें हर रोज पत्ता बदलना चाहिए? नहीं, देखिए, जहाँ पर आपने भगवान गणपति को एक बार स्थापित कर दिया है उसे बार बार बदलना नहीं है, वहीं पर रहने दीजिए। आप पूजा करते रहिए, धूप दीप इत्यादि सब वहीं पर अर्पित करते रहिए। और वो पान का पत्ता अंतिम दिन जब हम नवरात्रि में कलश विसर्जन करते हैं तब ये सारी सामग्री हटाई जाती है।
और हाँ, हर रोज जैसे कि आप पुष्प इत्यादि अर्पित कर रहे हैं, वो आप सुबह जो चढ़ाते हैं वो शाम को उतार लेंगे, लेकिन रखना घर में ही है, विसर्जित नहीं करना है, कहीं भी बाहर नहीं फेंकना है, इस बात का ध्यान रखिए। घर में ही पूजा स्थल जहाँ पर है आपका, वहीं पर थोड़ी दूरी पर एक जगह एकत्र करके आप रख सकते हैं। अब भगवान गणपति की पूजा के बाद आपको कलश की पूजा करना है। कलश की पूजा में कौन सा मंत्र जपना चाहिए? देखिए, कलश की पूजा जब हम करते हैं तो वरुण देवता का ध्यान करते हैं। ओम वरुण देवताभ्यो नमः, इस मंत्र का जप करते हुए आप कलश का पूजन कर सकते हैं। और इसके बाद जो आपने नवग्रह मंडल स्थापित किया है, नौ ग्रहों का ध्यान करते हुए आप चाहें तो नवग्रह मंत्र बोल सकते हैं, स्क्रीन पर दे दूंगी, या फिर सभी ग्रहों का वैसे भी ध्यान करते हुए, जैसे कि सूर्य, चंद्रमा, मंगल, राहु, केतु, शनि, बृहस्पति, शुक्र, इन सभी ग्रहों का मन में ध्यान करते हुए या फिर बोलते हुए भी आप कलश की पूजा कर सकते हैं। और हाँ, इसके बाद जैसे कि आपने ज्वारे बो रखे हैं तो ज्वारों के लिए आपको मंत्र बोलना है, जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। और फिर सबकी पूजा करने के बाद आपको माँ दुर्गा की पूजा करनी है। तो आज Maa Kushmanda की पूजा हम करेंगे, तो Maa Kushmanda का ध्यान कीजिए। अपने हाथ में अक्षत और पुष्प ले लीजिए और Maa Kushmanda का ध्यान करते हुए आपको इस मंत्र का जप करना है। या देवी सर्वभूतेषु Maa Kushmanda रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। Maa Kushmanda का बीज मंत्र है ऐं ह्रीं देव्यै नमः। इस मंत्र का आप चाहे तो जप कर सकते हैं या फिर ओम कुष्मांडा देव्यै नमः इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं। मतलब जो भी मंत्र आप अच्छे से उच्चारण कर पाते हैं उसी मंत्र का जप करते हुए Maa Kushmanda का ध्यान कीजिए। अब Maa Kushmanda का स्वरूप क्या है जिसका आपको ध्यान करना है? देखिए, Maa Kushmanda की आठ भुजाएं हैं, इसलिए इन्हें अष्टभुजा भी कहा जाता है। इनके सात हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा है। वहीं आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जपमाला है। Maa Kushmanda को कुम्हड़े की बलि अति प्रिय है और संस्कृत में कुम्हड़े को कुष्मांडा कहते हैं, इसलिए माँ दुर्गा के इस रूप को कुष्मांडा कहा जाता है। Maa Kushmanda के इसी स्वरूप का आपको ध्यान करना है और इसके बाद जो आपके हाथ में सामग्री है, अक्षत और पुष्प, माँ के चरणों में अर्पित कर दीजिए। इसके बाद धूप, दीप, अक्षत पुष्प इत्यादि जो भी सामग्री आपके पास उपलब्ध है, एक एक करके माँ को अर्पित कीजिए। माँ का प्रिय पुष्प है लाल गुड़हल या फिर गुलाब का पुष्प। और हाँ, एक और पुष्प है जो माँ को बहुत प्रिय है, वो है पीले कमल के पुष्प। तो अगर आपके पास उपलब्ध हो तो पीले कमल के पुष्प अर्पित कीजिए। कहा जाता है कि माँ को अगर पीले पुष्पों की माला अर्पित की जाती है तो माँ मन चाहा वरदान देती हैं। अब ये मिलना तो मुश्किल है, लेकिन अगर आपके पास है ऐसी सुविधा तो ज़रूर अर्पित कर सकते हैं, नहीं तो पीले गेंदे के पुष्पों की माला भी आप अर्पित कर सकते हैं। नवरात्रि के चौथे दिन Maa Kushmanda को मालपुए का भोग अर्पित किया जाता है या फिर आप हलवे का भोग लगा सकते हैं। और हाँ, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास ये सभी सामग्री हो, तो ऐसे में आपके पास जो भी चीज़ उपलब्ध हो भोग में, जैसे कि फल या मिठाई का भोग भी आप लगा सकते हैं। कच्चे दूध में केसर मिलाकर शक्कर डालकर ये भी आप माँ को अर्पित कर सकते हैं। गाय के दूध में सिर्फ शक्कर डालकर भी माँ को भोग में अर्पित किया जा सकता है।
पंचमेवा का भोग प्रतिदिन आप लगा सकते हैं, केले का भोग प्रतिदिन लगा सकते हैं। तो अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार भोग आप लगा सकते हैं। तो अपनी शक्ति अपने सामर्थ्य के अनुसार माँ की पूजा आराधना कीजिए और इसके बाद उनके मंत्रों का यथासंभव 11 बार, 21 बार या 108 बार जप कर सकते हैं। और इसके बाद आप अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी मंत्र का जप कर सकते हैं। पूजा पूर्ण करने के बाद माँ की कपूर और लौंग जलाकर आरती कर लीजिए। अब आपकी पूजा पूर्ण होने के बाद आपको क्षमा प्रार्थना जरूर करना है। प्रतिदिन की पूजा में क्षमा प्रार्थना करना अत्यंत आवश्यक है। और अब जैसे कि एक प्रश्न आया है कि हम भोग जो लगाते हैं माँ को सुबह के समय कब उठाएं, क्या शाम को उठाएं? देखिए, जब आपकी पूजा पूर्ण हो जाती है, सुबह की पूजा, उसके थोड़े समय बाद आप भोग वहां से हटा सकते हैं। जैसे कि 10-15 मिनट या आधे घंटे बाद भी आप भोग हटा सकते हैं। और हाँ, माँ को जो भी भोग अर्पित किया जाता है उसे प्रसाद स्वरूप मिलकर परिवार के सभी सदस्य ग्रहण कर सकते हैं। घर में अगर कोई कन्या है तो कन्या को दे सकते हैं, कन्या नहीं है तो स्वयं भी ग्रहण कर सकते हैं। तो ये प्रश्न था आपका कि क्या शाम तक हम प्रसाद छोड़ेंगे वहां पर? नहीं, जो हम भोग लगाते हैं थोड़ी देर बाद वहां से उठा लेना चाहिए, नहीं तो इसे अनादर कहा जाता है। और इसी प्रकार से जब आप शाम को भोग लगाते हैं तो उसे भी थोड़ी देर बाद हटाकर परिवार के सदस्यों को वितरित कर दीजिए। और अगर फल इत्यादि है, आपका व्रत है, तो आप फल इत्यादि स्वयं ग्रहण कर सकते हैं। navratri के चौथे दिन Maa Kushmanda को पेठे का भोग लगाने से हर प्रकार की कामना पूर्ण होती है। अब देखिए, शास्त्रों के अनुसार माँ को पेठे की बलि दी जाती है। जो सफ़ेद कुम्हड़ा होता है जिससे पेठे की मिठाई बनती है, उसकी बलि चढ़ाई जाती है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, आप चाहें तो पेठा जो मिठाई होती है उसी को भोग में माँ को अर्पित कर सकते हैं और प्रसाद स्वरूप ब्राह्मण को दान कर सकते हैं या फिर बच्चों में, परिवार में वितरित करके स्वयं भी ग्रहण कर सकते हैं। अच्छा, एक उपाय जो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, बहुत से लोगों के प्रश्न आते हैं कि यादाश्त कमज़ोर है, बच्चों की स्मरण शक्ति कमज़ोर है या फिर बड़े हैं लेकिन उनकी भी स्मरण शक्ति कमज़ोर है। कई बार ऐसा होता है कि हम कोई चीज़ रखते हैं लेकिन भूल जाते हैं। ये अक्सर अगर होने लग जाए तो समझ लीजिए कि आपकी यादाश्त कमज़ोर है, कि आप बार बार चीज़ों को रखकर भूल जाते हैं या कुछ बातों को भूलने लगे हैं तो आपकी यादाश्त कमज़ोर है। ऐसे में Maa Kushmanda को हरी इलायची और सौंफ अर्पित कीजिए। सुबह या फिर शाम को जिस भी समय आप माँ की पूजा आराधना कर रहे हैं, एक पात्र में रखकर कुछ संख्या में, मतलब गिनने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ी सी हरी इलायची और थोड़ी सी सौंफ अर्पित कीजिए और वहीं बैठकर Maa Kushmanda के बीज मंत्र का जप कीजिए। Maa Kushmanda का बीज मंत्र मैंने आपको बताया है, एम ह्रीम देव्यै नमः, एम ह्रीम देव्यै नमः। इस मंत्र को अपनी इच्छा के अनुसार आप 11 बार, 21 बार, 108 बार या फिर बिना गिने वैसे भी जप कर सकते हैं 5 मिनट तक। और इसके बाद माँ से प्रार्थना कीजिए कि आपकी स्मरण शक्ति में वृद्धि हो, यादाश्त अच्छी हो, या फिर अगर बच्चे पढ़ रहे हैं तो उनकी बुद्धि का विकास हो, उनके जीवन में सफलता की प्राप्ति हो, उनका स्वास्थ्य अच्छा हो, क्योंकि Maa Kushmanda अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करती हैं। तो रोगों से मुक्ति मिल जाती है Maa Kushmanda की पूजा करने से, किसी भी प्रकार के रोग से। तो अपने परिवार के रोग मुक्ति के लिए, अपने परिवार को हमेशा अच्छा स्वास्थ्य मिले इस प्रकार की प्रार्थना करते हुए माँ के सामने आपको ये चीज़ें अर्पित करनी है, मंत्र का जप करना है और जब आपकी पूजा पूर्ण हो जाती है, सुबह और शाम दोनों समय पूजा कर लीजिए और इसके बाद जब आपकी पूजा पूर्ण हो जाती है तो शाम के समय आप इसे उठा लेंगे वहाँ से प्रसाद स्वरूप में और एक डिब्बे में करके रख दीजिए। अब हर रोज़ आप चाहें तो जिसकी भी यादाश्त कमज़ोर है थोड़ा थोड़ा खाने में दे सकते हैं। सौंफ तो वैसे भी मिश्री के साथ मिलाकर आप दे सकते हैं, इलायची है तो आप चाहें तो खाने में प्रयोग कर सकते हैं। मतलब वैसे भी हरी इलायची खाई जा सकती है, लेकिन अगर आप ऐसे नहीं खाते हैं तो आप किसी चीज़ में मिलाकर, जैसे कि दूध में, चाय में या फिर सब्जी इत्यादि में मिलाकर भी खा सकते हैं या जिसे देना चाहे दे सकते हैं। और ये उपाय सबको करना चाहिए क्योंकि परिवार में सबकी अच्छी यादाश्त होना, अच्छा स्वास्थ्य होना अत्यंत आवश्यक है। तो ये हर कोई कर ले, बहुत सस्ता उपाय है। घर में हरी इलायची भी रहती है, सौंफ भी रहती है, तो आपको कहीं बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है। जो सामग्री आपके घर में है माँ को अर्पित करके प्रसाद स्वरूप में ग्रहण कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है आज की वीडियो जिसमें Maa Kushmanda की पूजा विधि के अलावा आपके कई सारे प्रश्नों के उत्तर भी मैंने आज की वीडियो में दिए हुए हैं। इसी प्रकार से अगर आप लोगों का कोई भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं ताकि मैं उसे अगले दिन वीडियो में शामिल कर सकूं। क्योंकि देखिए इतना समय नहीं मिल पाता है मुझे कि मैं सभी के प्रश्नों का उत्तर कमेंट बॉक्स में दे सकूं। तो अगर आप लोग कोई भी प्रश्न के उत्तर के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो देखिए ताकि आपके प्रश्नों के उत्तर मिल जाएं। और Maa Kushmanda ki katha और आरती और क्षमा प्रार्थना, ये जानकारी आपको आने वाली वीडियो में मिल जाएगी। तो चैनल से जुड़े रहिए ताकि सभी जानकारी आपको सही समय पर प्राप्त हो। और हाँ, प्रतिदिन की दुर्गा सप्तशती की कथा भी जरूर सुना कीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।